हेलो दोस्तों, welcome to evolving heads. मैं हूं Jaswinder Singh Attra और यहां हम फोकस करते हैं Personality Development, Communication skills और पर्सनल ग्रोथ के ऊपर। आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं अपनी think and grow rich book summary की जर्नी। हम लोग पहुंच चुके हैं चैप्टर नंबर 8 पे। अगर आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे तो उनके डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक में दे दूंगा। I am sorry, मैं उनके लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो शुरू करते हैं हमारा आज का video think and grow rich by Napoleon Hill, chapter number 8, decision. इसके लिए मैंने नीचे कुछ पॉइंट्स लिख के रखे हैं जो रेफर करके मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इस चैप्टर में Napoleon Hill ने हमें क्या-क्या बताया है about the importance of decision making in our journey towards riches. मतलब डिसीजन लेने का क्या इंपॉर्टेंस है इस जर्नी में जो हम कर रहे हैं towards thinking and growing rich. तो शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट जो है वो ये है कि जो सक्सेसफुल लोग होते हैं वो लोग डिसीजंस बहुत फास्ट लेते हैं और ज़रूरत पड़ने पर उनको बहुत स्लोली चेंज करते हैं। और जो लोग फेल होते हैं अपनी लाइफ में ज़्यादातर, जो सक्सेस की तरफ आगे नहीं बढ़ पाते, वो लोग डिसीजन लेने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देते हैं, प्रोक्रेस्टिनेट बहुत ज़्यादा करते हैं कि अरे नहीं ये करेंगे तो ये हो जाएगा, ये करेंगे तो ये हो जाएगा। तो वो नहीं करना है हमको। क्या करना है, हमको कोई एक डिसीजन लेना है, ऑफकोर्स थोड़ा सोच समझ के ही लेना है, प्लान करके ही लेना है, बट जब आप श्योर हो आपको वो डिसीजन ले लेना है। और जब आप वो डिसीजन ले लेते हैं तो चाहे कुछ भी हो जाए आपको उस डिसीजन से हटना नहीं है जब तक के अटमोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग नहीं हो जाता वो। जब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपना डिसीजन चेंज करो तब आप उसको स्लोली थोड़ा ट्वीक करो या थोड़ा चेंज करो। इसमें यूजुअली लोग एक गलती करते हैं कि वो लोगों के ओपिनियंस को बहुत ज़्यादा वैल्यू दे देते हैं, लोगों के ओपिनियंस को सुन के अपने डिसीजंस चेंज कर देते हैं। क्योंकि आप लोगों को यह समझना इंपॉर्टेंट है कि लोग जो है वो आपका विजन, आपका ड्रीम एग्जैक्टली नहीं समझ सकते। इसके लिए आपका जो डिसीजन है वही डिसीजन सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल डिसीजन है। और वही थर्ड पॉइंट हमें ऑथर ने भी एक्सप्लेन किया है कि don't be influenced by people's opinions, specially अपने फैमिली मेंबर्स और अपने दोस्तों के ओपिनियंस से, क्योंकि उनके ओपिनियंस आपके प्लान के लिए नहीं होते, उनके ओपिनियंस हमेशा आपके लिए होते हैं। और वो लोग हो सकता है कि आपके ड्रीम्स का, आपके गोल्स का, आपके प्लान्स का मजाक भी बनाएं, बट अपने प्लान्स और अपने डिसीजंस पे फर्म रहना सक्सेसफुल होने के लिए एक बहुत बड़ा ट्रेट है। इसको आप बोल सकते हो कि थोड़ा ढीठ होना, थोड़ा स्टबन होना अपने लाइफ में। अगर आप वो हो कि आप में उतना जुनून रहता है कि हाँ मुझे ये चीज़ अचीव करनी है तो मुझे वो चीज़ अचीव करनी ही है, उसको मैं ऐसे ही अचीव करूंगा। आप एक ऑर्गेनाइज्ड प्लान भी तभी ही बना पाएंगे जब आप डिसीजन मेकिंग के बारे में बहुत कुछ सीख जाएं और आप अपने डिसीजंस पे फर्म रहना सीख जाएं।
ऑर्गेनाइज प्लानिंग के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो अवेलेबल है मेरे चैनल पे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है उसका भी। इस चैप्टर में ऑथर हमें यह भी बताते हैं कि जो लोग ज़्यादा बात करते हैं अपने प्लान्स के बारे में, वो लोग कभी उन प्लान्स को अचीव नहीं कर पाते। टॉकर्स आर नॉट डूअर्स। अगर आप अपने प्लान्स के प्लान्स के बारे में फ्रीली लोगों के साथ डिस्कस कर रहे हैं, अपने प्लान के बारे में सब कुछ उन्हें बता दे रहे हैं, तो it is a high possibility कि वो लोग आपका प्लान पे एक्शन ले लें और वो लोग वो चीज़ अचीव करें जिसके पीछे आप भाग दौड़ कर रहे थे, जिस प्लान के बारे में आप इतने श्योर थे, जिस प्लान के बारे में आप लोगों से बात कर रहे थे। इसके लिए ऑथर हमें ये बताते हैं कि अपनी बातों से लोगों को मत बताओ कि आप क्या चाहते हो, अपने एक्शंस से बताओ, उन चीज़ों को करके दिखाओ और फिर लोगों को बताओ। क्योंकि ये दुनिया में यार हर कोई बस पैसे कमाने के पीछे ही भाग रहा है। तो अगर आपके पास कोई प्लान है तो उस प्लान को एक्शन में लाओ, ना कि वो प्लान लोगों से डिस्कस करने लगो। क्योंकि आप डिस्कस करने लगोगे, अगर आपका प्लान बहुत अच्छा और किसी को पसंद आ गया तो हो सकता है वो आपके प्लान पे आपसे भी पहले एक्शन ले ले। That's what author has told us about. और उसके बाद में आज हम लोग डिसीजन मेकिंग के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज सीखेंगे, एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन अपने लाइफ का आज आप लोग इस वीडियो में मेरे साथ लोगे। तो शुरू करते हैं वो डिसीजन के बारे में। ऑथर हमें ये बोलते हैं कि अगर हम ज्यादा बात करते हैं तो लोग हमारे प्लान्स ले लेंगे, बट इक्वली अगर आप चीजों को सही तरीके से देखते हो और चीजों को सही तरीके से सुनते हो, सही तरीके से सुनते हो, तो आपको अलग-अलग प्लान्स के बारे में नॉलेज मिल सकता है। सिर्फ प्लान्स ही नहीं, आपको वैसे भी काफ़ी सारा नॉलेज मिल सकता है लिसनिंग के माध्यम से। इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग मेरी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, develop mind blowing communication skills, उसके अंदर लिसनिंग के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो है। तो अगर आप लोग लिसनिंग पे ध्यान देते हैं और फोकस करते हैं चीज़ें देखने पे, ना कि बोलने पे, तो आप कुछ नया सीखते जाएंगे अपनी लाइफ में। इसके लिए आज हम लोग ये डिसीजन लेते हैं कि हम लोग बात कम करेंगे, सुनेंगे ज़्यादा और देखेंगे ज़्यादा और सीखेंगे ज़्यादा। और इसमें एक बहुत अमेजिंग एग्जाम्पल दिया है कि कैसे डिसीजन मेकिंग की वजह से आप अपनी लाइफ में बहुत आगे बढ़ सकते हो। आज करंटली हम अमेरिका को एक बहुत बड़े नेशन के नाम से जानते हैं, बट क्या आपको पता है जब डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस साइन हो रहा था तब वहां पर 56 ऐसे लोगों के सिग्नेचर्स है जिनका डिसीजन इमूवेबल था। अगर वो डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस एक्सेप्ट नहीं होता तो हर उस इंसान को फांसी की सजा होती, they would have been hanged. But वो लोग अपने डिसीजन से नहीं हटे, यही सक्सेस की एक निशानी है। वो लोग किसी से इन्फ्लुएंस नहीं हुए, उन्होंने अपना डिसीजन लिया और उस पर अड़े रहे, उस पर स्टबन रहे। उसकी बदौलत आज अमेरिका को हम एक सुपर पावर के नाम से जानते हैं। सिर्फ अमेरिका, अमेरिका तक ही क्यों सीमित रहना है यार, अपने देश के बारे में बात करते हैं।
भारत में अगर भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव जब ये लोगों ने बॉम्बिंग्स किए थे तो इनको ऑलरेडी पता था कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, बट बिकॉज इनको एक स्ट्रॉन्ग मैसेज सेंड करना था और उन बॉम्बिंग बॉम्बिंग्स में उन्होंने ध्यान रखा था कि किसी की लाइफ को कोई हार्म ना हो, बट उनको पता था कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होने वाले थे, पर फिर भी उनका डिसीजन इमूवेबल था, फर्म था, और उसकी वजह से आज हमारे देश में हम इतना रिस्पेक्ट करते हैं उन लोगों को। नाउ ये रिस्पेक्ट का मेजर रीजन वो डिसीजन, वो परसिस्टेंस, वो डिजायर, ये सारी चीजें जो हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस की है think and grow rich के, कि आप में बर्निंग डिजायर होना चाहिए, आप में इमेजिनेशन होना चाहिए, आप में परसिस्टेंस होना चाहिए, आपका एक मास्टरमाइंड ग्रुप होना चाहिए जिनके साथ आप ये सब डिस्कस कर चुके हो, आप ऑर्गेनाइज प्लान बनाओ और तब जाके आप ये सब चीजें अचीव कर पाओगे। तो इस तरह से हमें पता चलता है कि डिसीजन का कितना इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ में। एंड हम लोग प्रॉमिस करते हैं आज एक दूसरे को कि बोलेंगे कम, सुनेंगे ज़्यादा, देखेंगे ज़्यादा, ताकि हम लोग सीखेंगे ज़्यादा। तो इसी के साथ अब मैं चलता हूं, मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में जो कि होगा of course personality development, communication skills या पर्सनल ग्रोथ के ऊपर। तब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Think and grow rich की प्लेलिस्ट आपको एंड स्क्रीन में नजर आ रही है, आप लोग वो क्लिक करके इस सीरीज के सारे वीडियोस देख सकते हैं। तब तक के लिए चलता हूं दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।